हेलो एवरीवन, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक को बलगम। बलगम जिसे हिंदी में, जिसे इंग्लिश में हम लोग फ्लेगम कहते हैं। बलगम क्या होता है, बलगम होने का क्या कारण है, बलगम जमता क्यों है, फेफड़ों में क्यों जम जाता, गले में क्यों जम जाता, उसको हम कैसे निकाल सकते हैं, क्या कारण होते हैं, क्यों जमता है, उसकी दवाइयाँ, डोजेस के बारे में बताऊँगा, दवाई कितनी लेनी है, दो तरह की घरेलू उपचार भी मैं बताने वाला हूँ। घरेलू उपचार के साथ साथ मैं आपको मैं बताऊँगा कि हर्बल ट्रीटमेंट में आप क्या ले सकते हो, यानी कि आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट में, और एलोपैथिक यानी कि जो ड्रग्स मेडिसिन होती है उसमें आप यहाँ पे क्या क्या चीज़ों को ले सकते हो। दोनों चीज़ों के बारे में मैं डिस्कस करने वाला हूँ। पहले सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं थोड़ी सी वीडियो में कि बलगम जिसे हम लोग Sputum भी कहते हैं, फ्लेगम भी कहते हैं, होता क्या है, लक्षण कैसे, आप इसको कैसे पहचान सकते हो। सबसे पहले देखिए, बलगम को सिंपली हम लोग कफ भी कहते हैं। लिखा हुआ है कि जो बलगम होता है सिंपली बलगम को कफ भी कहा जाता है। सिंपली जो बलगम होता है इसे हम लोग कफ के नाम से भी जानते हैं या फ्लेगम, इंग्लिश में इसको हम लोग सिंपली फ्लेगम भी कहते हैं। नेक्स्ट होता है यह जो जो बलगम जो फ्लेगम होता है यह गले या फेफड़ों में जमा हो जाने के बाद बहुत सारी समस्याएं होती है। जब आपको फेफड़ों में बहुत ज़्यादा बलगम जम गया है, फ्लेगम वहाँ पे स्टोर हो चुका है, फ्लेगम आ चुका है, तब आपको बहुत सारी कठिनाइयाँ, बहुत सारी चीज़ों का सामना करना पड़ सकता है। ठीक है, नेक्स्ट है बलगम का निर्माण एक विशेष प्रकार की परत के द्वारा होता है। देखो आप लोग थोड़ी सी चीज़ें समझ लीजिएगा, जो बलगम यानी कि जो फ्लेगम होता है इसका जब निर्माण होता है ना, ये फ्लेगम कहाँ पे बनता है, ये फ्लेगम एक विशेष प्रकार की परत होती है हमारे गले में, फेफड़ों में, माउथ में। एक इस परत को क्या नाम दिया गया है, म्यूकस मेम्ब्रेन या म्यूकस परत कहते हैं। इस परत के द्वारा बलगम बनता है। बलगम क्यों बनता है? देखो बलगम हमारे लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमारे खाने को आ, हल्का सा वो बनाता है, लचीला बनाता है, जिससे हमारा खाना अंदर जाए। ठीक है, और हमारी ये जो जलन वगैरह होती है गले में, हम तीखा खाते हैं, उससे भी हमारी जो अंदर वाली परत है उसको भी प्रोटेक्ट करता है। बहुत सारे फंक्शन है गाइस इसके। तो बलगम हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, पर कभी कभी बलगम का ज़्यादा स्त्रावण हो जाने से वो गले में या फेफड़ों में जम जाता है, जिससे सांस लेने में कठिनाइयाँ या और भी कई सारी समस्याएं आपको देखने को मिलती है। तो जो बलगम है हमारा वो म्यूकस परत के द्वारा रिलीज होता है, ये चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। जो म्यूकस परत होती है वो कहाँ कहाँ पे होती है? आपके मुंह में, माउथ में भी बलगम होता है, गले में भी बलगम होता है, नाक में भी बलगम के यानी कि म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, और फेफड़ों के अंदर भी म्यूकस परत पाई जाती है। आप ये मत सोचिएगा मैं आपको दवाइयों के बारे में, आपको दवाइयों की सटीक जानकारी दूंगा और उसमें ये भी बताऊंगा कितनी मात्रा में कब दवाई लेनी है, दोनों चीज़ों के बारे में डिस्कस करूंगा। मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ।
देख लो बलगम जमता क्यों है, बलगम जमने का कारण क्या है, बलगम अनियमित कब हो जाता है। धूम्रपान, पहला मैंने कारण बताया आपको स्मोकिंग, बहुत ज़्यादा यदि धूम्रपान कर रहे हैं तो बलगम जमेगा। अस्थमा अगर हो गया, एस्थमेटिक कंडीशन में भी ये बलगम आपका जम सकता है। इसके बाद एसिड रिफ्लेक्शन, पेट में जब एसिड बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, उसका रिफ्लेक्शन होने लगता है, तब भी ये देखने को मिल सकता है। निमोनिया, निमोनिया की अवस्था में भी फेफड़ों में बलगम हमारा जम जाता है, उस अवस्था में भी हमें सिंपली यहाँ पे देखने को मिलेगा बलगम का जमाव। और एक्यूट ब्रोंकाइटिस, देखो एक्यूट ब्रोंकाइटिस में भी सीओपीडी की डिसीज़ होती है, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज़ के अंदर आती है, इसमें भी देखने को मिलेगा। एक होती है क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, क्रोनिक मतलब पुरानी क्रोनिक ब्रोंकाइटिस से रिलेटेड प्रॉब्लम है, या फिर क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी, सर्दी जुकाम की दवाई अभी मैं आपको बताऊंगा, वही बलगम सारी चीज़ें सेम होती है, ठीक है। तो क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज़ भी होती है, इसकी वजह से भी ये देखा जाता है, ठीक है। तो ये कुछ बलगम होने के, जो बलगम हमारे यहाँ जमता है उसका कुछ कारण होता है। मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ से आगे बढ़ रहा हूँ। अब बलगम जमने पर लक्षण, अब आपको कैसे पता करोगे, आपको कैसे पता लगेगा कि बलगम जम चुका है, उसके क्या लक्षण आपको दिखाई देंगे, उस लक्षण को समझिएगा आप। नाक का भरा हुआ लगना, जो आपकी नोज एकदम भरी भरी सी लगेगी आपको, ठीक है। गले का भरा, आपको ऐसा लगेगा गला <clears throat> एकदम गला टाइप, जैसे कि आपको भरा हुआ गला है। उसके बाद कभी-कभी खांसी आना, आपको सिंपली खांसी भी इसमें देखने को मिल सकती है। इसके अलावा आवाज़ का अत्यधिक बैठ जाना, जब आपकी आवाज़ बहुत ज़्यादा बैठी बैठी लगेगी, आवाज़ बहुत ज़्यादा डाउन हो जाएगी, तब भी आपको देखने को मिलेगा। सांस लेने में खरखर होना, जब आप रेस्पायरेशन करोगे, जब आप सांस लेते होगे तो आपको एक छोटी सी आवाज़ सुनाई देगी खर खर की, खुर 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 की आपकी आवाज़ आएगी, तब भी आप समझ सकते हो कि आपकी जो नेज़ल कैविटी है या गला है या फेफड़ा है उसमें बलगम आपको जमा हुआ है। तो ये कुछ उसके लक्षण हो सकते हैं बलगम के जमने के। यहाँ से मैं आगे बढ़ रहा हूँ। सबसे पहले देखेंगे घरेलू उपचार, जो कि मैं सजेस्ट करता हूँ पर्सनली, मेरा मानना है दवाइयाँ लेने से पहले एक बार आप घरेलू उपचार करके देख लीजिए, अगर उससे आपको 100%, मैं तो कहता हूँ 100% आपको रिलीफ लगेगा, बट इन केस आपको रिलीफ नहीं लगता है उस अवस्था में, उस कंडीशन में आप एलोपैथिक के ऊपर स्विच कीजिए जब तक आपको घरेलू उपचार से आ, आ, आपको आराम न लगे। घरेलू उपचार में आप क्या कर सकते हो, जिंजर टी, सिंपल आप अदरक वाली टी सब लोग जानते हो, आप अदरक की चाय ले सकते हो। अदरक की चाय के अलावा ब्रेंडी, ब्रेंडी मतलब जो सिंपली अगर कोई अल्कोहल वगैरह लेता है तो वो अल्कोहल वगैरह भी ले सकता है थोड़ी मात्रा में, फॉर the form. मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ कि आप बहुत ज़्यादा दारू वगैरह पीने लगो, ऐसे नहीं, ब्रेंडी आप ले सकते हो बिल्कुल स्मॉल अमाउंट में। इसके अलावा हॉट पेपर, हॉट पेपर का आप ये लोग यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा कुछ मसाले वगैरह का भी आप ज़्यादा सब्जियों वगैरह में आप डाल के लोगे आपको रिलीफ लगेगा, बॉडी गर्म होगी, हीट होगी, तो आपको ईजिली वो पिघलता जाएगा आपका बलगम। हनी, देखो शहद बहुत इंपॉर्टेंट होती है बलगम का इलाज के लिए, ठीक है। आप शहद को भी यूज़ कर सकते हो। मैं आपको टिप्स बताता हूँ। आप एक चम्मच को लीजिए, स्पून जो हम लोग पोहा वगैरह यूज़ करते हैं, उस स्पून में आप शहद लीजिए, शहद में हल्की सी वन पिंच आप उसमें हल्दी डाल दिए और अदरक को एकदम बारीक किस के उसका थोड़ा सा जूस उसको निकाल के उसमें ले लीजिए। उसको जो फ्लेम के ऊपर, गैस के ऊपर हल्का सा ज़रा सा गर्म कीजिए और डायरेक्टली आपको उसको खा लीजिए। जब आपको उसको खाएंगे तब बलगम भी निकलेगा, सर्दी जुकाम में भी रिलीज होगा, खांसी में सबसे ज़्यादा इफेक्टिव जो मैंने बताया बहुत इफेक्टिव, आप लोग एक बार करके देखिएगा। इसके अलावा मिल्क टर्मरिक दूध, हल्दी वाला दूध आप लोग ले सकते हो, ये भी इम्पोर्टेंट है। गार्लिक, आप लोग जो लहसुन होती है, लहसुन को क्या करो, सिंपली लहसुन को बॉईल करके ले लो या फिर गैस के ऊपर एकदम ऐसे सेक के, कंडे वगैरह के ऊपर एकदम सेक के आप लोग खा सकते हो, उसको भी आपको बलगम रिलीफ में लगेगा। उसके अलावा लेमन, जो अच्छा कुछ लोग बोलते हैं कि जो लेमन होता है, जो नींबू होता है, उससे जुकाम होता है। नहीं भैया, जो नींबू जो होता है, हमारे जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जो बलगम जम रहा है उसको निकालने में, रिकवरी करने में बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो आप सिंपली उसको गर्म पानी में भी ले सकते हो या फिर नींबू और शहद और मिक्स करके गर्म पानी में ले सकते हो, या नींबू शहद और उसमें हल्दी वगैरह डाल के एक लौंग का, लौंग वगैरह भी उसको, उसका मिक्सचर करके या काली मिर्च का मिक्सचर करके उसमें डाल के आप लोग सिंपली इसको पी सकते हो। तो ये हुआ देखो इसमें कुछ घरेलू ट्रीटमेंट है। मैं पर्सनली सजेस्ट करता हूँ कि आप लोग जो है इन ट्रीटमेंट, इन उपचार को बलगम, खांसी, जुकाम में अपनाइएगा। इसके बाद मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ। बलगम के हर्बल ट्रीटमेंट, दवाइयाँ कौन कौन सी आती है अच्छा मार्केट में। एक मेडि एक आपको सिरप मिलती है जिसे बोलते हैं वस्का सिरप, ठीक है। वस्का सिरप को, जो इस सिरप को आधा तोड़ा, आधा तोड़ा वसिका, आधा तोड़ा वसिका के नाम से भी आपको ये मार्केट में मेडिकल पे, किसी भी मेडिकल पे आप जाओगे वहाँ पे आपको हर्बल, मैं पर्सनल सजेस्ट करता हूँ कि आप ये भी यूज़ कर सकते हो बिना पहले कुछ दवाइयों के ऊपर स्विच करने से पहले इनको यूज़ करो। इस टाइप की आपको शीशी मिल जाएगी, आधा तोड़ा वसिका के नाम से आती है मार्केट में। आधा तोड़ा वसिका भी होती है, आप वस्का सिरप भी बोलोगे तो भी आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी। इसके बाद यह सिरप आयुर्वेदिक होती है जो कि हिमालय कंपनी के द्वारा बनाई जाती है। हिमालय एक ब्रांड होती है, हिमालय कंपनी में आपको सिंपली आधा तोड़ा वसिका आसानी से हिमालय कंपनी की मिल जाएगी। अब देखो आपको आधा तोड़ा वसिका लेना कितनी है, देखो डोज, इसकी डोज कितनी दवाई आपको लेना है, पाँच साल के सामान्य, आप बच्चों को भी सिंपली आधा तोड़ा वसीका दे सकते हो, बट पाँच साल के सामान्य बच्चों को two point five M L T D S. T D S का मतलब होता है गाइस दिन में तीन बार। यदि बच्चों है कोई पाँच साल का एक सामान्य, जैसे पाँच का पाँच साल का कोई बच्चा है, उसका वजन सामान्य पाँच साल के हिसाब से उसका वजन है, तब आप उसको सिंपली आधा तोड़ा वसीका दे सकते हो। कितनी, पाँच, उसको two point five M L T D S, ठीक है, two point five M L T D S दे दो, या फिर उसको पाँच एम एल आप दिन में, पाँच एम एल शाम को बीडी, यानी कि दो टाइम दे सकते हो नॉर्मल सामान्य वजन वाले बच्चों में, ठीक है। सामान्य वयस्क, अब जो कोई एडल्ट पर्सन होता है उसमें आप पाँच एम एल बी डी यानी कि दिन में वो दो बार ले सकता है। यदि उसको बहुत ज़्यादा बलगम जमा है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, तब उस अवस्था में, उस कंडीशन में हम लोग उसको ज़्यादा बलगम जमने पर पाँच एम एल टी डी एस देते। टी डी एस का अर्थ होता है दिन में तीन बार, उसको हम लोग दिन में तीन बार दे सकते हैं, दिन में, दोपहर में और शाम के टाइम पे खाना खाने के बाद हमको लेना चाहिए मेडिसिन। रात में सोते समय, खाना खाने के बाद सोते समय भी हम लोग लेके अगर प्रॉपरली सोएंगे तब हमको इससे बहुत ज़्यादा रिलीफ लगेगा। तो आधा तोड़ा वसिका या वसिका जो वस्का सिरप होती है, इसका बहुत इंपॉर्टेंट यूज़ है। इसको आप लोग एक बार कफ कोल्ड में यूज़ करके देखिए, आपको बहुत ज़्यादा आराम लगेगा। इसके बाद मैं नेक्स्ट मेडिसिन के ऊपर बढ़ता हूँ, वो वो भी हर्बल मेडिसिन में आती है, जिसे कॉफलेट सिरप बोलते हैं। कॉफलेट सिरप क्या करती है, ये भी आयुर्वेदिक सिरप ही होती है, ठीक है, ये भी आयुर्वेदिक सिरप होती है। इसमें कई प्रकार की हर्बल वस्तुएं होती है, ठीक है, जैसे कि पवित्र तुलसी, शहद और मुलेठी का मिक्सचर करके आपकी कॉफलेट सिरप बनाई जाती है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कितनी मात्रा में लेना है, देखो पाँच साल के सामान्य बच्चों में आप two point five M L T D S दे सकते हो, ठीक है, पाँच साल के तक के बच्चों को आप टी डी एस दे सकते हो, दिन में तीन टाइम आप दे सकते हो two point five M L, और उसको पाँच एम एल दिन में या पाँच एम एल शाम को दो टाइम भी आप इस तरह से दे सकते हो, ज़्यादा बलगम ज़्यादा कफ की कंडीशन में। सामान्य एक वयस्क व्यक्ति होता है उसमें पाँच एम एल बी डी, पाँच एम एल यानी कि दिन में दो बार आप उसको दे सकते हो, या फिर यदि उसको ज़्यादा बलगम है, ज़्यादा कफ कोल्ड हुआ है तो पाँच एम एल टी डी एस यानी कि दिन में उसको तीन बार भी आप दे सकते हो। इसके बाद मैं आता हूँ मेन मेडिसिन के ऊपर, एलोपैथिक ड्रग्स वाला मेडिसिन, ठीक है। उसमें क्या क्या मेडिसिन, सबसे पहले स्ट्रेपिल्स, स्ट्रेपिल्स होती है, स्टेप्सिल्स होती है। स्टेप्सिल्स बहुत इंपॉर्टेंट टैबलेट होती है, सिंपली चूसने वाले मेडिसिन होती है, इसको आप लोग ले सकते हो। यह गले व छाती में जम जम जमी हुई बलगम, थोड़ी सी मिस्टेक है, जमी हुई बलगम को आसानी से निकाल देती है। जब आप इसका इस्तेमाल करते हो तब आपको जो बलगम जमी हुई है उसको वो आसानी से निकाल देगी, उसको आसानी से ख़त्म कर देगी। इस गोली के अंदर एम्ब्रोसल हाइड्रोक्लोराइड, देखो एम्ब्रोसल हाइड्रोक्लोराइड एक कंपोनेंट होता है, ड्रग कंपोनेंट जो कि पाया जाता है एम्ब्रोसिल हाइड्रोक्लोराइड, जो कि आपके स्ट्रेप्सिल्स में मिलता है, ठीक है। इसमें जो होता है यह एक प्रकार का फेरेंजियल डेम्यूल डेम्यूलसेंट होता है। फेरेंजियल डेम्यूलसेंट का क्या मतलब होता है, थोड़ी सी टर्मिनोलॉजी समझ लीजिए। फेरेंजियल डेम्यूलसेंट्स का मतलब होता है जब आप इस टैबलेट को खाते हो तब आपकी म्यूकस की जो परत है उसके ऊपर एक और परत चढ़ जाती है, जिससे आपका जो बलगम है आसानी से पिघलता है, आपको दर्द उस जगह पे नहीं होता है, ठीक है। यह एक प्रकार की फेरेंजियल डेम्यूलसेंस मेडिसिन होती है जो कि म्यूकस परत के ऊपर एक और सुरक्षात्मक परत बना देती है, हमारे गले में फेफड़ों में एक और परत बना देती है, जिससे हम कुछ भी खाते हैं तो वहाँ पे हमें दर्द नहीं होगा, बलगम भी धीरे धीरे रिजॉल्व होता रहेगा। कितना लेना है, एक गोली दिन में दो बार, ठीक है, एक गोली सुबह एक गोली शाम को। देखो इसका कोई साइड इफेक्ट ज़्यादातर देखा नहीं गया, आप इसको तीन बार भी दिन में ले सकते हो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है ये भी, ठीक है। इसके बाद में कुछ सिरप, कफ सिरप के ऊपर बढ़ता हूँ। कफ में आप कौन कौन से सिरप का इस्तेमाल कर सकते हो, एलोपैथिक सिरप में और कौन कौन सी आती है, नॉर्म नेम, ठीक है, नाम बताऊंगा, काम बताऊंगा, डोज बताऊंगा, ठीक है। ब्रो ब्रोविश एक नाम से, ब्रोविश के नाम से मार्केट में एक सिरप मिलती है, बहुत इफेक्टिव सिरप होती है भी, ठीक है। कंटेंट इसमें क्या क्या पाया जाता है, देखो इसमें गुएसिन, देखो गुएसिन जो होता है हमारे कफ को रिलीज करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है गुएसिन। तो जब भी आप किसी भी कफ सिरप पे लो तब उसके ऊपर एक गुएसिन के नाम से लिखा रहता है। देखो इसके ऊपर ये लिखा हुआ है गुएसिन। गुएसिन जो होता है ना, गुएसिन एक कंपोनेंट होता है जो कि कफ को ख़त्म करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। तो जब भी आप किसी कफ सिरप को लो तो गुएसिन लिखा हुआ जरूर आप एक बार वहाँ पे देख लीजिएगा। तो गुएसिन के बाद पोटेशियम आयोडाइड इसमें पाया जाता है और अमोनियम क्लोराइड होता है। ये तीनों कंटेंट से मिलकर आपकी जो ब्रोविस है वो ब्रोविश की सिरप बनती है। डोज आपको कितनी मात्रा में अच्छा इसको लेना है, कितनी कितनी मात्रा में आप इसको ले सकते हो। कम बलगम जमने पर, जब आपको नॉर्मल बलगम है, ज़्यादा जमा नहीं है, तो पाँच एम एल बी डी यानी कि दिन में इसको आप दो बार इस्तेमाल करो, सुबह और शाम को। यदि बहुत ज़्यादा कंडीशन ख़राब है तब आप इसको पाँच एम एल टी डी एस ले सकते हो, ठीक है। कुछ लोग टेन एम एल भी लेते हैं, बट नहीं, मैं इसको पर्सनली सजेस्ट नहीं करता हूँ। टी डी एस आपको नहीं लेना है, टेन एम एल मत लीजिएगा, क्योंकि ये ना इससे क्या होता है, हल्की सी सेडेटिव होती है, आपको नींद वगैरह आने की कंडीशंस रहती है। इस सिरप को लेने के बाद मैं पर्सनली सजेशन देना चाहूँगा कि आप लोग ट्रेवल मत कीजिए, कार ड्राइव बाइक राइडिंग मत कीजिए, ट्रेवलिंग मत कीजिए, आप बॉडी को रिलैक्स दीजिए, ठीक है। तो कम बलगम जमने पर पाँच एम एल आप इसको बीडी दे सकते हो दिन में दो बार, या पाँच एम एल टी डी एस दिन में तीन बार दे सकते हो। इसका डोज है, आप इस मात्रा में इसको ले सकते हो। ब्रोविश के नाम से आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी। नेक्स्ट जो कफ सिरप आती है, नेक्स्ट आपकी जो इंपॉर्टेंट जो सिरप आती है मैग्नेटस। मैग्नेटस एक सिरप होती है, ये भी बहुत इफेक्टिव कफ सिरप होती है। कंटेंट इसमें जो होता है कोडिन फॉस्फेट होता है। कोडिन फॉस्फेट क्या होता है? कोडिन एक कंपोनेंट होता है जो कि कफ को रिलीज करने में, कफ को पिघलाने में मदद करता है। कम बलगम होने पर इसकी जो डोज है कितनी मात्रा में ले सकते हैं, कम जब बलगम कम जम रहा है तब हम पाँच एम एल बीडी दिन में दो बार ले सकते हो। अगर ज़्यादा बलगम है, ज़्यादा कंडीशन बेकार है तो हम लोग इसको टी डी एस दिन में पाँच एम एल तीन बार ले सकते हैं। तो इसका डोज होता है, याद रखिएगा। आगे बढ़ता हूँ मैं।
एक जो टैबलेट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कफ की कंडीशन में, कफ कोल्ड की कंडीशन में, मोंटेक एलसी भी आती है और मोंटेक एफएक्स भी आती है। यदि आपको सर्दी जुकाम ज़्यादा है तो मोंटेर एलसी ले लो, और अगर आपको कफ यानी कि बलगम जमी हुई है, उसको बलगम को निकालना है तो आप मोंटेक्स एफएक्स ले लो। मोंटेक्स एफएक्स बहुत ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है, सिप्ला कंपनी के सिप्ला कंपनी के द्वारा बनाई जाती है, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। ये सेडेटिव भी रहती है। इसका जो डोज होता है मॉर्निंग में सुबह एक और शाम को एक खाना खाने के बाद, बट रात में सोते समय इस टैबलेट को ज़रूर लेना चाहिए क्योंकि इससे नींद तो आती ही है, थोड़ी सी सेडेटिव रहती है, इसको बहुत ज़्यादा आपको नींद मिलेगी इसमें, ठीक है, सेडेटिव रहती है, बट आपको कफ एंड कोल्ड में बहुत जल्दी इंस्टेंट रिलीफ मिल जाएगा। Thank you for watching your pharmacology lecture. Next video में जल्दी लेकर आऊँगा किसी और दवाई, किसी और मेडिसिन, किसी और बीमारी के ऊपर। तब तक आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।